तो बहुत सारे लोगों का कॉल आ रहेगी सरफ जो पार्ट ए हट गया है तो उसका इंपक्ट क्या होगा कट-off पे कॉंपडिशन पे अब जैसा कि आप लोग जानते हैं CVT का जो एक्जाम होने वाला है 2024 का इसमें सी पार्ट भी आएगा मतलब कि जो आपके डोमेने 75 questions होते थे सिर्फ वो सारे questions पूछे जाएंगे तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में discuss करने वाले हैं और इस हिसाफ से आप अपने preparation को भी कर सकते हैं सो सबसे पहले मैं आप लोग को बदा दू जो गुड न्यूज यह हो जाती है कि आपका जो दो पार्ट में होता था अब सिर्फ 75 questions पूछा जाएगा और यह 75 questions solve करने के लिए आपके पास 105 minutes होते हैं और total marks की अगर हम लोग बात करते हैं तो सिर्फ 300 marks होता है this means कि पहले अगर हम 2023 तक की बात करते हैं तो part A होता था जो आपके general sections होते थे और part B होता था जो आपका domain specific होता था लेकिन 2024 से अब जो हैं सिर्फ और सिर्फ पार्ट B है तो इसका क्या impact होता है तो सबसे पहले हम लोग एक comparison के रूप में देख लेते हैं Delhi University और JNU और आपका Delhi University 2023 में क्या होता था कि JNU सिर्फ आपके 75 portion को ही consider करता था लेकिन Delhi University में 100 questions आते थे this means कि आपके 25 portions जिसके total marks हो जाते हैं 100 और 75 domain specific question जिसके total marks हो जाते हैं 300 तो JNU का जो cutoff निकलता था वो out of 400 पे आता था अब JNU का जो cutoff आती थी वो सिर्फ 300 पे निकलता था ठीक है तो यहां तक तो ठीक है लेकिन सवाल फिर यहीं हो जाता है कि जो आपका part A यानि कि यह 25 यानि 100 marks जो खत्म हो गया अब इसका क्या impact रहेगा तो सबसे पहले अगर हम और JNU के political science के cutoff के बारे में बात करते तो उससे आपको पता चल जाएगा कि 20 अगर जे प्लिट्र साइज्ट में माल ली किसी या किसी भी सब्जेक्ट में का जाय किसी भी सर्जेक्ट में आप रोग एक्जाम देरों पहरा objective होता है यह मुझे जेनी में admission लेना है अब माली जे जो cutoff 200 आ गई है तो इसके बाद अब जैसे हम देखते हैं कि दियू का जो cutoff हो गया वो माली जे 220 हो गया अब बहुत सारे लोगों का last year भी call आ रहा था है मेरा तो 200 में admission नहीं हो पाया और डियू में मेरा 220 पे admission होगी ऐसे क्यों होगा क्योंकि यहां पर आपको 400 पे admission मिल रहा था और यहां पे 200 में यानि दोनों का difference अगर आप देखेगा तो आप मानगे चले कि कोई एक ऐसा candidate है जिन्होंने सिर्फ पार्ट बी पर focus किया है यानि ज अगर आप इसी marks को out of 400 भी देखते हैं और पार्ट ए में roughly आगर मालीज आपके 5 marks भी आए तो total out of 400 अगर हम लोग देखते हैं तो 214 marks ही होते हैं लेकिन कोई ऐसा candidate है जो पार्ट बी में मालीजे 180 ही score किया है लेकिन पार्ट ए में उस candidate का मालीजे 60 भी आ जाता है तो इस candidate का 240 हो जा रहा था और ये candidate को भले ही आपने domain specific में कम score किया है फिर भी आपको Delhi University, HCU, BHU ये सारे university मिल जा रहे थे तो अब जो important हो जाता है वो ये की पहले ये हो रहा था कि अगर आपका domain specific में थोड़ा सा कम भी अगर marks आ रहे हैं तो क्योंकि part A और part B कि बहुत सारे university except JNU सारे university दोनों को consider कर रहे थे तो दोनों मिला कि आपका कहीं ने कहीं जो है part A से भी make-up हो जा रहा था आपका जो है make-up हो जा रहा था अगर आपने part B में slightly कम भी score किया लेकिन part A अब खत्म हो जाने के बाद आपका जो है 600 अब एक ही preparation के लिए बचता है और एक ही बार आपको चांस मिलता है क्योंकि बहुत लास्ट ये चीज़ हम लोगों ने इस्ट्वेंट्स को बोला था कि जब आप इंटर्स एक्जाम में बैठते हैं तो आपको सबसे पहले पार बी के question paper देखने है अब मैं एक बार जो लास्ट येर हम लोग ने अपनी इस्ट्वेंट्स को बताया था जिसके कारण को डली उन्वसिटी में फैदा हुआ जैसे लास्ट येर आपको 120 मिलते थे और 120 मिनेट्स में आपको 25 पार्ट एक के सॉल्व करने थे और पार्ट बी के 75 सॉल्व करने थे तो लास्ट येर हम लोग ने इस्ट्वेंट्स को यहीं बोला था कि अगर आपको लगता है कि यह 75 पोश्चन्स में आपको difficulty हो रही है त इसमें मैक्स-to-max 90 मिनेट्स हीं दीजिए और बाकी के जो 30 मिनेट्स बसते हैं इसको फटा-फट आप पार्ट एक को सॉल्व करने में लगा दीजिए सो देट कि यहां से 75 में से अगर आपके 50 to 60 भी सही हो जाते हैं तो आपका यह objective होना चाहिए कि पार्ट बी ए का जो मार्क्स बसता है यहां पर आपको ज्यादा से ज्यादा कंपंसेट हो साथ सके और अब देखिए 50 to 60 75 में सही होने से तो आपको जे नहीं मिल जाएगा लेकिन कुछ कंडिडेट ऐसे थे जिनका 45 to 50 ही सही हो पा रहा था आपके पार्ट बी में तो उन सारे को हम लोगों ने बोला थे कि ठीक है आप फटा फट जो है पार्ट ए में अपना समय लगा के स्वाल कर लिजे जिनका 40 भी सही हो रहा है उनको भी हम लोग ने बोला थे कि अब 30 देली उनिवर्शीटिटेशन तो वह चीज आपके पास एक फैदा था कि आपका अगर पार्ट बी में मार्क नहीं बन पा रहा है तो आप पार्ट ए में मार्क बनाकर अच्छे बड़ी उनिवर्शीटी में एडमिशन ले सकते हैं अब वह चीज जो है यहां पे खत्म हो ग पार्थ करेंने के लिए बैठते हैं तो हमें प्रिपुराइशन पार्ट रीक करना होता था अब यह जरी आपका मादके चले जब यूंप ङुप पहारना उता था और जए सटेपर में चिसले अल्यां लाते प्रिषट से जोड़ से सेट में अच्छे BY सत्य यह हो जाता तो तो पहले का सिस्टम थोड़ा वैसा ही था और अब क्या है हाँ यह चीज़ जरूर है कि इंग्लिस मेडियों वाले इस्टुनिस को पहले थोड़ा फैदा हो जाता था अब उनको भी वह चीज़ फैदा नहीं होगा तो यह लेवल सब्सक्राइब क्योंकि जो अब जो मेरिट लिष्ट है वह सेवंटिफाइब कोश्चन पर बनेगा दूसरा जो यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाती अगें जब भी आप प्रिपरेशन करने के लिए बैट रहें तो अब जो डिवीजन आफ टाइम में वह भी कम हो गया खत्म हो गया अब आपको टाइम एक के लिए डिवाइड करना ही नहीं है बी अब हंडेट परशेंट फोकस होए सीट फॉसिफ बी में करना है दिसमिंस जो पहले श्विन को लगता था है कि ठीक है चलो मेरा पॉलिटकल थियोरी नहीं कवर आप हो पा रहा है तो इंग्लिस से कव कॉछेंट को मिलने वाला है क्योंकि हिंदी मीडियम का पार्ट एमीं कम मार्क्स को इसकोर हुआ है अगर आप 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 बी दुनों को को डिवाइड करते हैं तो पार्ट एक फैदा जो है इंग्लिस मीडियम इस्टुएंट को ज्यादा अब वह चीज नहीं होगा तो बहुत सारे श्ट्वेंट को लग रहा है तो सिर्फ 75 पोश्चन ही सॉल्व करना है लेकिन आप यह भी देखिए न कि 75 पोश्चन को सॉल्व करने के लिए पर टाइम भी तो कम कर दिया गया यानि कि आपके पास 105 वाइफ मिनेट्स हैं जो कि पहले 120 मिनेट्स होते थे और पहल कुछ इस्ट्वेंट को उन्होंने पहले ही बोल दिया था कि आप लोग को पार्टे सॉल्व गयने की जवरत नहीं है कि आपका प्रिक्रेशन बहुत अच्छा है तो वह सारे इसे थे जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ पार्ट बीप हंड़ेट परशेंट इन्फेक्ट जो है जीरो है और जैनी में उनका एडमिशन हो गया तो उनको सारत समय जो है सिर्फ और सिर्फ याने की 120 मिनट्स आपको उसकी पार्ट बी पर फोकस करना था अब कहीं ने कहीं यहां पर 15 मिनट्स आपका जो रिविजन का टाइम होता है वो थोड़ा कहीं ने कहीं खत्म हो या ऐसा नहीं है और तफ होने वाला है और जहांता कोशन के लेवल की बात करते हैं तो सीवेटी ने 2022 2023 में जो स्टैंडर्ड मिन्टीन किया है वो काफी अच्छा है क्योंकि आप अगर जैन्यू के स्टैंडर्स से कंपेर कीजिएगा तो कहीं ने कहीं वो कम है लेकिन ज्या ित्यार्स से चीजों को आपके पास ध्यान में रखने वाली बात है प्रस क्या है क्या है कि आप एक ही एक्जाम है और इसी में आपको परफॉरम करना है इस exam में आप में परफॉरम किया तो। अच्छे university में admission मिलेगा अच्छे course में admission मिलेगा अगर नहीं किया तो फिर नहीं हो पाएगा तो एक single short exam है जी जान लगाकर आपको preparation करने की कहा तो यहां और आपके पास और कोई question है query है तो आप एट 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 सेवन एट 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 पोर नाइन पे call या message कर सकते हैं और exam TAG के तरब से अलग-अलग papers के past papers question bank test series study material online classes सब कुछ provide किया जा रहा है तो आप इस number पे call या message करके पूछ सकते हैं और preparation related admission related कोई query है तो आप comment में comment कर दीजिए and we will try to answer it as soon as possible और वीडियो पसंद रहा है तो please like भी कर दे और अभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया है तो please channel को भी subscribe कर दे और notification bell भी दावा लें so that जितनी important breeds होते हैं वो सारा आपको मिलता रहे So thank you and we wish you all the best